Hello everyone and welcome to free digital marketing course और यह हमारा lesson 2 के अंदर हम बात करने वाले modules के बारे में तो सबसे पहले में आप लोग को बता दू digital marketing बहुत जादा वाइड है engineering की तरह जैसे computer science हो गया civil engineering हो गयो बड़े तरह की engineering होती है इसी तरीके से इसके अंदर भी काफी सारे topic होते है आप किसके अंदर specialized होगे हम सारी चीज़े जानेंगे इसके अंदर क्योंकि यह बहुत wide है और इस module से आपको काफी clarity मिल जाएगे digital marketing के बारे में So without wasting time, let's jump into the video So guys, इस video के अंदर हम बात करने वाले modules के बारे में बहुत जादा important है समझना क्योंकि अपने अंदर ही यह एक समुंदर की तरह है बहुत बड़े-बड़े topics है अगर इसके अंदर एक के अंदर भी आप specialization कर लेते हैं तो आप लाखो करोडो रुपे चाप सकता है महीने के और वो भी अराम से एक चीज़ के अंदर specialization करके सारी चीज़े करने के ज़रूत नहीं है लेकिन एक चीज़ सीख ली उसके अंदर expertise हासल कर ली तो बहुत बड़ा कर सकते हो सबसे पहले बात करेंगे search engine optimization search engine होता क्या है basically YouTube पे आप चीज़ों को search करते हो और Google पे चीज़ों को आप search करते हो जैसे कोई भी आपकी problem आ गई तो search engine optimization for example पहले YouTube का example ले लेता है for example अगर मैं यहाँ पे search करूं Instagram bio अगर मैं यहाँ पे search करता हो तो यहाँ पे हमारा वीडियो रेंक कर रहा है देख रहे हो यहाँ पे number one वीडियो किस तरीके से रेंक कर रहा है जैसे यह एड है तो यह और गैनिक ली रेंक कर रहा है इस पर अच्छे का से व्यूज है अगर मैं यहाँ पे search करूं Instagram SEO तो यहाँ पे हमारा यह वीडियो number one रेंक कर रहा है और यह एड है तो यह number one पे कैसे रेंक कराने यहाँ आता है और गैनिक के बारे में बात करें search engine optimization के बारे में तो यह पहला वाला जो आर्टिकल दिख रहा है यह search engine optimization के थ्रू है अब मैं बताता हूं लोग actual में search engine optimization के थ्रू कैसे पैसा कमाते है जैसे for example हम लिख देते है best phone under 15,000 इसका article सबसे पहले page पे rank कर रहा है अब सोचो की 15,000 के यह जो लोग search करते होंगे बहुत लोग 15,000 का budget रहता है और यह term search करी और जिसकी website number one पे rank कर गई सोचो कितना पैसे कमा रहा होगा क्यों लाखों लोग यह keyword search करते होंगे दिन में और कम से कम 10,000-5,000 लोग तो इसको purchase करी लेंगे आप सोचो कितना पैसे कमा सकता है तो जो search engine optimization है वो इसलिए बहुत जादा चलता है अब 10,000 कोई भी phone खरी देगा सोचो कितना पैसे बना लेगा यह इसने बहुत सारे दे रखे हैं यहाँ पर यह एफिलेट मार्केटिंग करता होगा SU की तुरू इसने rank करा रहा होगा तो इसका business बहुत जादा जाता है और company इसी चीज़ का यहाँ पर rank करा निकले जो freelancers होते हैं, marketers होते हैं या जो भी digital marketers हैं उनको लाखो करोडो रुपे देते हैं, number one ने rank करा निकले अब आप समझ रहो कितना important है same चीज YouTube के ओपर मैंने आपको बताए कि किस तरीके से है अब जैसे हम search करते हैं, Instagram, reach के ओपर अगर हमने search करा तो यहाँ पर हमारी वीडियो rank कर रहा है यह चीज करने के अगर आप यह चीज सीख गए तो सोचो आप कितना पैसक हमा सकते हो यह मैंने वीडियो एक बार ही बनाया है लेकिन इस पर views over the time increase हो रहा है हमेशा views बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, बढ़ते जा रहा है 147K हो गए तो यह है search engine optimization management run करना, देखो जैसा हमने इस पर बात करी थी कि यहाँ पर हमने Instagram reach रिखा, तो यहाँ पर add आ रहा है ऐसा keyword इन्होंने लगा है कि जो भी यह add चलाएंगे तो number one video उनका rank करेगा, कुछ भी search करेंगे for example, हम यहाँ पर search करते हैं, digital marketing तो यह search engine marketing है, जो भी पहला वीडियो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है search करने पर, वो आपका search engine marketing के अंतर आता है Google के उपर हम बात कर लेता है, Google के अंदर अगर हम search कर रहे है best hosting अगर हम search करते हैं, तो यहाँ पर आपको AD दिख रहा होगा backlink create करेंगे, वो directly add चलाते हैं, पैसा लगा के पैसा कम आते है organic में क्या है, search engine optimization के अंदर क्या है, उन्होंने article लिखा optimize करा, बहुत सारी चीज़े करी, उसके बाद वो rank करते है number one add के थुरू आप directly rank कर सकते हो, तो यह दोनों अपने अंदर बहुत ही जादा high demanding skill है, बहुत जादा high demanding skill है, और हम, मैं भी यह दोनों चीज़े करता हो, हमारी टीम सारी चीज़े कर रही है for example, अगर आप ब्लॉक की बात करेंगे, तो मैं आपको एक दो ब्लॉक दिखा दे तो हमारी टीम भी, यह search engine optimization करता है, for example, digital दहर है, अगर हम website खोलते है तो यहाँ पर यह हमने भी digital marketing के उपर article लिखा है, हमने instagram verification के उपर article लिखा है तो यह blog basically हमें यह चीज़ बनानी है आपकी, बहुत important है, right, organic भी काम करेंगे और inorganic भी काम करेंगे आप यह सारी चीज़े देख रहे हैं, right, ज्यादा technical नहीं है, बहुत आसान है, देखने में थोड़ा सा आपको लग रहा हूँ, लेकिन बहुत simple है उसके बाद बात करते हैं, social media optimization के बारे हैं, बहुत ज़ादा important है यह भी, अगर आपको organic growth होना है, अपने number of followers बढ़ाने चाहे हो, कोई भी platform हो, facebook हो गया, instagram हो गया, एक मैं आपको छोटा सा example देता हूँ, जैसे आप instagram देख रहे है, for example मुझे search करना, coaches को, तो मैं आपर लिख इंटर को, तो मैं आपर लिखूँगा, वीडियो, वीडियो एडिटर, और मैं एंटर कर लोगा, यहाँ पर जितने भी वीडियो एडिटर होंगे, वो सारे खुल के आचाहेंगे, यह number one पर कैसे rank करना है, इनको organic लोग कितना काम देता होंगे, आप सोचों कि अगर मुझे वीडियो एडिटर की जरुत और मेरे पास नहीं है, तो मैं सीधा इंस्टाग्राम पर लिखूँगा, वीडियो एडिटर और अपने आपको rank करा के, मेरे पास काम आना स्टार्ट हो जाएगा, तो है ना एक कमाल की चीज, अभी जैसे सर्च करते हैं, यह वाला time, जैसे creators को सिखाता हूं, तो यहां पर हमारा सबसे उपर rank कर रहा है, देख सकते हैं आप, सबसे उपर हम rank कर रहा है, तो यही चीज है कि किस तरीके से आप इसको optimize करोगे, तो यह आता है आपका social media optimization, अब बात करते है social media marketing के बारे में, social media marketing होती है, बहुत जादा powerful है यह जैसे for example, हम कि product के लिए, या services के लिए add run करते हैं, जैसे facebook पे हम add चलाते हैं, यह basically हमारे कुछ add है, जिनके ओपर हम काम कर रहे हैं, और यह metrics है पूरा जो हमें बताता है कि क्या data है, क्या data नहीं है, किस पर हमें काम करना चाहिए, किस पर हमें काम नहीं करना चाहिए, sales वगेरा, यह सारी बताता है, हम यहां से सारे data point देख सकते हैं, क्या-क्या data आ रहा है, कितने की हमारी costing आ रही है, कितने की हमारे views आ रहे हैं, यह बहुत ज़्यादर demand में है, और ज़्यादातर companies को भी preference देती हैं, क्योंकि लोग पैसा से पैसा बनाना चाहते हैं, क्योंकि लोगों के अंतर patience नहीं है, यह एक बहुत बड़ी skill है, तो यह कहलाती है आपकी social media marketing, आपको optimization के बारे में पता लगया, marketing के बारे में पता लगया, आप बात करते हैं, content marketing के बारे में, content के थूँ कैसे marketing होती है, जैसे हमने यह blog बनाया, हमने इस blog के बारे में लिखा, इस blog के अंदर हमने सारी चीज़े लिखे हैं, कि भाई, digital marketing क्या चीज़ है, क्या experience रहा है, वो सारी चीज़ है, और इसके अंदर में अपना खुछ भी product promote का सकता है, कोई भी form promote का सकता है, lead generate का सकता है, बहुत सारी चीज़े का सकता हूँ, इसी तरीके से YouTube हो गया, अगर आप YouTube पे देखेंगे, हम इ पड़ेगी, अगर आप content marketing के अंदर नहीं हो, तो शायद आप this game के अंदर ही नहीं हो, बहुत important है content marketing, उसके बाद हम बात करेंगे email marketing, email marketing से बहुत sales आती है, आपका brand बहुत जादा बड़ा होता है, और serious लोग आपके पास होते है, जैसे for example, यह हमारा एक demo account है, convert kit का, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे, हम यहाँ पर automation के थुरू लोगों को automatically emails आते है, for example, अगर आप यहाँ देखेंगे, तो हमारे newsletter के लिए, हमारा leads जो भी आ रही हो, उनके लिए हमने automation बना रखा है, यहाँ पर हमारा sales के लिए automation बना हुआ है, और even sequence भी होता है कि आपको automatically automatically, लोगों को आप email बे सको, एक दिन के gap के बाद, दो दिन के gap के बाद, for example, यह हमारी कुछ master class teachers के लिए, हमने automation बिल्ड किया था, हर दिन एक-एक mail जाता रहेगा, तो हमने यह सारी चीज़े बिल्ड करी थी, यह सारी चीज़े आप email marketing के अंदर सीखने वाले हो, automation के बारे म बहुत interesting field है यह, आप लोगों को चीज़े recommend करोगे, for example, आप particularly वो चीज़ use करते हो, और वो best है, और आप अपने customers को, आप अपनी audience को वो चीज़ recommend कर सकते हो, affiliate marketing के थूँ आप अच्छा खासा commission कमा सकते हो, heavy commission कमा सकते हो, इसका future bright है, और over the year यह बढ़ता ही जा रहा है, मैं आपको बहुत आसान तरीका बताऊंगा, कि किस तरीके से affiliate marketing की जा सकती है, और free में आप पैसा कमा सकते हो, खाली लोगों को अपने product recommend करके, right, e-commerce marketing के उपर बात करेंगे, जैसे Amazon के उपर marketing होती है, जैसे for example, हम यहाँ पर search करते है, Amazon के उपर जो product डालते हैं, यहाँ से आप इन product को कैसे बेच के होई commission कमा सकते हो, even e-commerce marketing क्या होता है, हम उसके बारे में बात करेंगे, influencer marketing क्या होता है, आज कल आप लोगों देखा हो, बहुत बड़ी-बड़ी company है, जो influencer को approach करते हैं, अपने product को promote करने के लिए, अप influencer के पास ने influence होता है, लोगों को influence करने का और वो product को sell करने का, जैसे आप मामार्त देख लो, मामार्त लोगों को hire करती है, जो influencer होता है, अपने product को sell कराने के लिए, और उनका word of mouth जो होता है, वो बहुत जादा valuable होता है, क्योंकि over the time उन्होंने audience पे trust gain करा है, तो influencer marketing है बहुत जादा बढ़िया चीज है, अगर आप अगरे लिखता हो, तो यहाँ पर clearly लिखाता है, influencer and creators coach, तो मैं influencer भी हूँ और creator coach भी हूँ, तो मैंने यह चीज़ यहाँ पर लिखे हुई है, उसके बाद बात करते है, sales funnel के बारे में, कि funnel किस तरीके से create होता है, multiple funnel होता है, मैं आपको दिखाँगा, एक छोटा सा funnel अगर मैं इंटरस देने वाला हो, और यह बहुत important है, यह सारी चीज़ों के don't worry about the practical work, पूरा practical work होने वाला, अभी हम सिर्फ overview समझ रहे थे कि, कि आपके interest के क्या चीज़ हो सकते हो, और digital marketing के अंदर आप क्या क्या चीज़ है, सीखने वाले हो, तो यह सारी चीज़े हम cover करने वाले है, नेक्स स्टेप क्या होगा, हम नेक्स वीडियो के अंदर domain के बारे में बात करेंगे, domain होता क्या है, टेक है, domain, मैं आपको चलो इसी वीडियो में बताते तो, domain बेसिकली वो होता है, जैसे website आप डाले हो, digitaldehrate.com, तो यह जो specific identity होती है, यह domain कहलाता है, जिससे आपकी लोग website खोल सकता है, आपके बारे में खोल सकता है, वो एक particularly domain होता है, अब बात करते है, different domain extension, देको different domain extension क्या होता है, dot com हो गया, dot n हो गया, dot org हो गया, dot expert हो गया, तो बहुत सारे domain होता है, जैसे हमने digitaldehrate.com लिया हुआ, ऐसे different different तरीके extension होता है, ठेक हमें कौन सा लेना है, हम इसक hosting के ऊपर चल रही है, hosting होता है basically आपके दुकान का space, हम ये online है, तो ये कहां पर हमें space मिलता है, उसके बारे में हम बात करें कैसे website चलती है, तो basically जो हमारी पूरी website है, हमारी hosting के ऊपर चलती है, हमें, जैसे हम किराये पे दुकान लेते है, इसी तरीके से hosting होती है, हमें उसक होती है, cloud hosting होती है, dedicated hosting होती है, इसके बारे में हम particularly, बहुत detail में बात करने वाले उसके बाद free hosting होती है paid hosting होती है, इन में क्या फर्क होता है दोनों के बारे में आपको बताऊँगा और मैं आपको बता दو, जो भी हमारे secret हो сильно and strategic strategy होगी, वो मैं एक गुरुप पे शेयर करने वालो, टेलीग्राम हम एक कॉम्मिटी बना रहे हैं, जो डिजिल मार्गटिंग ट्रेनिंग के अंदर है, इस वाली ट्रेनिंग को जो कर रहे हैं, उनके लिए सीक्रेट, पीडिफ वेगरा हो, जो सारी चीज़ हम शेयर करेंगे, वह हम टेलीग्राम तो इसको जोईन करना बहुत जादा इंपोर्टन है, और नेक्स्ट वीडियो के अंदर, अभी आपने सिर्फ मॉडियूल समझे की मॉडियल क्या है, नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम प्रैक्टिकल वर्क करना स्टार्ट करतेंगे, आपकी वेबसाइट बनाना स्टार्ट क ग्रूप को जोईन करना, बिल्कुल मत भूलना. एक साथ लेके आएंगे और अपनी वेबसाइट करेंगे, और वेबसाइट करना बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है, इस इंडस्ट्री के अंदर, डिजिटल मार्केटिंग के अंदर, अगर कोई मेरे पास इंटर्व्यू के लिए आता है, तो उसके 10 टाइम्स जादा च लेके स्टेप बाइस पैसे क्रेट करना कहां पर क्लिक करना क्या होना है, सारी चीज़ आप वहां से क्रेट कर सकते हैं, तो डोंट वरी अबाउध पूरा प्रैक्रिकल वाग्वने वाला है, नेक्स लेस्टन के लिए आपको नीचे जो रेटिकल का बटन दिखाईधर है, क विब यचोष हाई!